लोगसबा चुनाओ के पहले अवैध हथियारों के खिलाब पुलिस की मुहीम हुई तेज, तीन रिवालवर सहीद कार्टूस वा तीन लोगों को पुलिस ने किया गिरफतार, इसके पूर्व अवैध हथियारों पर खुई कारवाही की निशान देही पर ही हुई गिरफतारी लोगसबा चुनाओ के दौरान पुलिस ने अवैध हथियारों के प्रती अपनी मुहीम तेज कर दी है, जहां पिछले दिनों पुलिस ने तीन लोगों को गिरफतार करके उनके पास से भारी मात्रा में कार्टूस वा रिवालवर कट्टा जब्त किया था, वही इस बार उन पिस्टल जुन्दा कार्टूस लोहे का पंच बरामत करने के बाद उनसे पूश्ताश में जानकारी मिली, उन्होंने बहरी बान में एक व्यक्ति को पिस्टल बेंची है, पुलिस में उस व्यक्ति से पिस्टल वा कार्टूस बरामत किया, पूश्ताश में उसने बताया, श इसका कहना है इन अपराधियों से पूछता जारी है, निकट भविश में और भी अवैध हतियार बरामद हो सकते हैं। यह खुलासा पुलिस ने पत्रकार वार्टा करके पुलिस कंच्रोल रूम में किया। हम आपको बता दें, पुलिस ने तीन दिन पहले इलाहबाद से एक अपराधि को गिरफतार किया था। उसकी निसान देही पर अवैध हतियार बरामद हुए थे। यह सारे हतियार पुलिस मानती है उसी अपराधि के गिरोह द्वारा रिवा शहर के आसपास सप्लाई किये गए हैं। आज पुलिस ने जिन अपराधियों को गिरफतार किया है, उन में से दो छात्र रिवा की ही नहीं प्रदेश के सबसे बड़े कॉलेजों में एक टियारस कॉलेज की हैं। यहां पर पिछलेवास कॉलेज परिसर के अंदर ही एक छात्र की दिन दहाडे गोली मार कर हत्या कर दी गई। यहां मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहूंगा और यह जो तीन अपराधियों आपके पीछे खड़े हुए हैं, इन में से तीन दो टियारस में शूद्याले की छात्र हैं। तो इसमें से एक आपका जॉडर भी टारस कावेर पड़ता है, मेरे प्यार से विकांट से केंडियर पड़ता है। और एक शिवों पांडे भी टारस कर चाहते हैं। इसके पहले आपको ध्यानों का कल एक प्रस कांफेंस होई थी इसमें गांजार फपड़ने की बाद रही थी। इसमें एक आरोपी योगेस दुवेधी करके था। तो भी टियारस विशुद्याले के चाहता है। मुझे लगता है कि युवाओं में चात्रों में कुछ असियार दखने का शौक ज्यादा है। और इनकी आपसी गुराईयां भी हैं जगड़े भी हैं। अपने बचाओं में भी और हमला करने के लिए भी रोगत्या दखते हैं। कि यह बिल्कुल हम लोग उसी दिशा में कान कर रहे हैं। और हमको काफी कुछ ज्यामकारी मिली है। मैं तुमस्ताम के इस मंच पे उसको बताना उच्छे दो नहीं है। और आगे आने वाला समय में यह चीज़े हम आपके प्रकाश में दूराएं।